जब देखो मेरी फ्रेंड, दिखा दिखा मेरी फ्रेंड वाकिंग कर रही है अब इस टाइम पर मेरा तो वाकिंग बंद हो गया अच्छा, ये कडिला के पेड लग रहा है तुमने ये वो जो कडिला पक जाता है ना ललल हो जाता है उसका सीट्स तो ये गम्रा खली हो गया था तो मैंने यहां पर डाल दिया बहुत अच्छा देखिए अच्छा तो लगड़ा है इसका बड़ा भी खाने को मिलेगा मिलेगा ना पाट इतना छोटू समें क्या हम तूंको बड़ा खिलाएंगे चारी तो पत्ते हैं इसमें से करीबत्य के पौधा जो था उसको मैंने काट दिया था फिर से बढ़ना शुरू हो गया फिर से ग्रो कर रहे हैं क्यूंकि बारिस के टाइम में हम कटिंग करते हैं दूसरे टाइम पर कटिंग करना अच्छा नहीं होता है और वो लगता भी नहीं है पाइम दिखते हैं और ये है मेरा मनी प्लैन्ट कितना अच्छा घना हो गया इससे मैंने दो पौधा और बनाया है ये मदर ब्लैंट है इससे मैं कटिंग कर ये बनाती हूं और 8 अब लोग और एक चीज़ के जासे हैं ये जो हए ये ट्राइं कलर जो प्लिंट है यह इसका भी mother plant मैं room में रखी हूँ, living room में, तो उससे भी मैंने cut करके ऐसे बनाया, तो यह अच्छा से घनाव भी हो गया, और यह जो है पौधा, यह जो है, यह संसे वेरिया है, तो इसका भी छोटा छोटा अब देख सकते हैं, यह जो है mother plant है, और mother plant का यह जो नीचे का छो plant ग्रो कर रहा है, तो जब यह पुड़ा घना हो जाते हैं, तो इसको अच्छा से root को अलग करके, फिर मैं यहाँ पे, दो यहाँ पे मैंने लगा दिया, तो इससे भी और भी ज्यादा पौधा मेरे को मिल जाएगा, यह जो है, यह जो plant है, यह arrowhead syngonium है, तो इसका भी, यह जो roots अब लोग को दीखता है, दीख रहा है, जो यह roots मैं cutting करती हूँ, cutting करके फिर लगाई हूँ, और फिर इसलिए यह बहुत ही ज़्यादा घना हो गया, और यह देखिए, प्यू ने इसको अच्छा से color कर दिया, यह जो plant है, यह actually आजवाईन का plant है, इसमें एक आजवाईन टाइप का flavor है, तो इसका पत्ते तोड़ने से न, बहुत अच्छा खुश्बू आती है, इसका एकदम आजवाईन की तरह, तो इसका पकोड़ा भी बनता है, पार्था तो हमेशा बनता है, इसका पकोड़ा बना thejust maintenance वाले यह सब पौदा है, अच्छा से यह जो पौधा है यह भी मैंने कटिंग करके लगाया मदर प्लंट से एक छोटा सा गंबले में तो कितना अच्छा हो गया यह और मैं पौधा में चाय के पती छोड़के भी मैं भर्मी कॉम्पोस्ट और जो अंडे का जो सेल्स होता है तो उसको भी मैंने मिक्स्टर में ग्रा आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर भी एक प्लंट है जो ट्राइ कलर यह है मदर प्लंट यह भी कितना अच्छा से ग्रोव हो गया जोज खना बनाओंगी वो भेज खने बनाओंगी तो मैंने यहां पर ले लिये यह इसको बोलते हैं actually यह रेसिपी का नाम है कुमरो चुक्का तो मतलब भेज सब्जी यह जो है यह pumpkin है जो मैंने इसको dice पे मोटे मोटे dice पे काट लिया और यहाँ पे है अलू मोटे मोटे टुक्रों में मैंने काट लिया बाकी यहाँ पे ले लिये हम अद्रक और यह थोड़ा सा कुटी हुई नारियल बाकी हल्दी नमाक और लालमिच पाउडर तो है और क्यूमिन और कुरियंडर पाउडर जो मेरा मसला के डबे में खाली हो गया भी इसको भड़ना है फिर से रिफिल करना है और मैंने यहाँ पे और दो तीन आइटेम ले लिये जो है कि भीगा हुआ चना और टेज पत्तार सुखी लालमेच और पाच पोरन जो हम पहले पोरन में यूज करते हैं तो मैं सबसे पहले उकड में तेल डाल रही हूँ और पाच पोरन सुखी लालमेच और पाच पत्ता पहले मैं आणू को डाल रही है और अभी मैं अलू प्राइब हो गया अच्छा से लाल हो गया अभी मैं प्रमकिन को डाल रही हूँ सबजी प्राइब हो गया अभी मैं इस में यह जो भीगा हुआ जो कला चना है यह मैं डाल गया और यहां पर मैंने फुटा हुआ आगरा इसमें मैं खल्डी, कुमिन पाउडर, कोरियंदर पाउडर जो मैं मिक्स करके रखती हूँ और लाल मर्च पाउडर और इसमें हलका सा पानी आद करूँगे इसको मैं डाल दिया अभी मैं थोड़ा सा तीखा बनाऊंगी इसलिए मैं इसको थोड़ा सा यह जो हरी मिर्च है तोड़के मैंने डाल दे रही हूँ और नमक अस पर टेस्ट अलका शब शूगर इसमें टेस्ट बैलंस हो जाता है तो यह अभी हो गया फिर मैं यह जो गिसा हुआ नाडियल जो रखा था यह मैं डाल देंगे यह सब्जी जो है अक्चुली रोटी पराठा और पिरी के साथ ही अच्छा लगता है और हम लोग ज्यादा तर यह ऐसे जिस दिन भेज खाना होता है नहीं तो दुर्ड़ा पुजा के टाइम ही बनाते हैं यह अच्छा से मसाला फ्राइ हो गया और सब्जी भी वेज़िटबल्स भी फ्राइ हो गया तो अधी मैं इसमें पानी डाल रही हूँ दो सीटी लगाएंगे उसके बाद यह तयार हो जाएगा अभी अच्छा से बॉइल हो गया और सब्जी भी बन गया मैं उपर से एक चमच घी अड़ कर रही हूँ इसको अच्छा से अबानेंगे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोग डायरेक्ट यूट्यूब जो आइकन है उसमें जाए और सोमाज वर्ल्ड टाइप कीजिए सब्सक्राइब बटन जो है उसको प्रेस कीजिए और बेल आइकन जो है वो अगर प्रेस करेंगे तो मेरे आगे का वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा